वीगार्ड प्रिजेंट्स कौन जीत रहा है? को पावर्ड बाई सेंसुडाइन आण विमल बोलो जुबां के सरी मेरट विधानसभा सीट से सपाविधायक रफीक अनसारी की पुलिस तलाशी कर रही थी और पुलिस की लगातार छापे मारी के बाद उन्हें आखरकार लखनाउ से सुमवार को ग्रफतार कर लिया गया मेरट के SSP ने विधायके गरफतारी के लिए पुलिस की एक टीम गठित की थी इस टीम ने चापे मारी के बाद उन्हें गरफतार किया है सपाविधायक रफीक अनसारी को पुलिस मेरट लेकर पहुची और रात में MPML कोट में रफीक अनसारी को पेश किया गया तो पहल लखनव से वापस मेरटाते समय रफीक अंसारी को ग्रफतार किया गया था एक सौ से अधिक NBW जारी होने के बाद भी वो कोट में पेश नहीं हुए थे मेरट विदान सबा सीट से सबाविधायक रफीक अंसारी की पुलिस सलाशी कर रही थी और पुलिस की लगातार छापे मारी के बाद उन्हें आखरकार लखनव से सोमवार को ग्रफतार किया गया इलाबा धाई कोट ने 1995 एक मामले में मेरट के विदायक रफीक अंसारी को रहत देने से इंकार कर दिया था इसके बाद विदायक ने कोट में आचिका दायर की थी जिसमें NBW के आदेशों को चनौती दी गई थी कोट ने इसी आचिका को इसलिए खारिस कर दिया था क्योंकि सपा के नेता रफीक अंसारी ने साल 1997 और 2015 के बीद सौ से अधिक गैर जमानती वारंट जारी होने के बाद अदालत में वो पेश नहीं हो रहे थे जस जस संजय कुमार सिंख की बीट ने इस पर सुनवाई करते हुए कहा कि मौजूदा विधाय के खिलाब गैर जमानती वारंट का निस्पादन नहीं करना और उन्हें विधान सभा सत्रे में भाग लेनी की अनुवती देना एक खदरनाक और गंभीर मिसाइल कायम करता है वीगार्ड प्रिजेंट्स कौन जीत रहा है को पावर्ड बाइ सेंसुडाइन और विमल बोलो जुबां के सरी